हेलो फ्रेंड्स, आज से आपका टॉपिक का स्टार्ट होने जा रहा है, है ना। तो बहुत सारे बच्चे बोले भी कमेंट करके कि सर एकदम बेसिक से आप पढ़ाइए, है ना। तो उस चीज़ को एकदम हम करेंगे, जो आप कहोगे, बस आपका ही सपोर्ट चाहिए और हम आपके लिए हमेशा तैयार हैं, है ना। एक दूसरे के बीच का जो प्यार है ना चला, हमेशा बढ़ते रहना चाहिए, घटना नहीं चाहिए, है कि नहीं। हाँ, वो गाना याद है ना कि आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे। बस ऐसी प्यार के काबिल समझना है कि हम आपके लायक हैं भी या नहीं, और कमेंट करके जरूर बताना है, ठीक है। हाँ, तो प्यार और सिर्फ करना है तो हमसे करना है और अपने मम्मी पापा से चला, इधर उधर मोह माया के फेरा में मत पड़ना, ठीक है ना। हाँ, पहले जब तक जॉब नहीं हो जाए तब तक हमें मोह माया से दूर रहना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं Noun. और ध्यान देना, समझना, बहुत मजा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है और बेहतर तरह से समझिएगा, नया कंसेप्ट के साथ है। Noun पढ़े तो बहुत बार होंगे, लेकिन आप देखिए कितना आज तक सही में पढ़े भी Noun थे तो सही पढ़े थे या गलत कितना पढ़े थे। अधूरा चीज हमें नहीं जानना है, उसको पूरा करना है, ठीक है। बस मिल, जब हम दोनों मिल जाएंगे, हम और आप मिल जाएंगे तो वो चीज पूरा हो ही जाएगा। देखो तो हमने इसके बारे में बेसिक चीज क्या जाना था कि Noun होता है नेमिंग वर्ड। क्या होता है मेरे भाई? नेमिंग वर्ड, ठीक है। तो नेमिंग वर्ड क्या होता है कि कोई भी ले लो नाम, दुनिया का कोई भी नाम, वो सब क्या है? Noun है, ठीक है। तो हम इसको अगर सिंपल डिफाइन करना चाहें तो आपने बोला था कि सर ये नेमिंग वर्ड होते हैं और नेमिंग वर्ड ही क्या कहलाते हैं? Noun कहलाते हैं। चलो इतना बात समझ में आया। अब एक बात और सीखना है कि ये नेमिंग वर्ड को ना बाबू हम दो पार्ट में बांट देते हैं। कितने पार्ट में? दो पार्ट में। एक को कहा जाता है बाबू विजिबल, क्या कहते हैं जी? विजिबल। और एक को कहते हैं इनविजिबल। क्या कहते हैं? इनविजिबल। तो चलो देखो ध्यान से, ए हुआ मेरा विजिबल और दूसरा क्या हुआ? इनविजिबल। विजिबल का मतलब क्या होता है? जो हमें दिखाई पड़े, ठीक है, और जो दिखाई नहीं पड़ता है वो इनविजिबल है। विजिबल में कौन आता है? तो इसमें आ सकते हैं आपका नेम ऑफ पर्सन। क्या आएंगे जी? पर्सन और प्लेस और एनिमल और थिंग, यही ना, मतलब पर्सन का नाम, एनिमल का नाम, है ना, और थिंग लिखा हुआ है, थिंग का नाम, ये सारे के सारे आपका क्या होते हैं? Noun होते हैं। ये बात पता होगा। तो एक चीज आप सही में कितना जानते थे उस चीज को हमें टेस्ट लेना जरूरी है। तो हम कुछ पहले एग्जाम्पल, दिल थाम के बैठे रहना है चला, कुछ एग्जाम्पल लेने जा रहे हैं। अब आप देखिएगा कैसे आप कितना आज तक अधूरा जानकर आए थे। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा देखिएगा। जैसे देखो हमने कह दिया आपसे आ, रोहन कॉल्ड, हमने कह दिया रोहिणी, एक नाम है, कोई दिक्कत नहीं है। हमने कहा मोहित अबाउट अ कार, ये कह दिया रुपेश वेंट होम, ये कहा honesty is the best policy, एक कहा लाफ्टर क्योर्स एंजाइटी, अब ये कह दिया बाबू मोहन लव्स his home, अब ये कहा लव चेंजेस the person. चलिए कुछ सेंटेंस हम ले लिए हैं। अब आपको क्या करना है कि इसको बताना है कि इसमें Noun कौन है, और Noun सबको पहचानने आता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो आ जाओ और थोड़ा सा कहानी को बढ़ाते हैं। पहली बात तो समझिए बाबू कि यहाँ पे जो कॉल्ड लिखा हुआ है वो वर्ब है। आप पहले से भी पढ़ चुके हैं कि कोई भी सेंटेंस में सर पहले सब्जेक्ट फिर वर्ब फिर क्या होता है जी, ऑब्जेक्ट होता है, होता है कि नहीं? बहुत अच्छे। अब बात को समझिए, जब कॉल्ड वर्ब है तो वर्ब के ठीक पहले जो भी दिखा है बाबू वो क्या होगा जी, सब्जेक्ट होगा, और सब्जेक्ट कौन होते हैं, Noun होते हैं। बहुत अच्छे। रोहन क्या हुआ, Noun हुआ, के बाद ऑब्जेक्ट आया है, ऑब्जेक्ट भी या तो Noun या तो प्रोनाउन होते हैं, तो यहाँ पे रोहिणी भी क्या होगा, Noun. समझ में आ रहा बात? तो रोहन भी Noun है, ये क्लियर है। आगे अब फिर से कहा कि सर अबाउट क्या है, वर्ब है, वर्ब के ठीक पहले जो भी आया बाबू वो क्या बात है, सब्जेक्ट होगा, और सब्जेक्ट है तो मोहित क्या होगा जी, Noun होगा। कार क्या हुआ, Noun हुआ। ये सबको पता है कि कार सर Noun होता है, आर्टिकल के बाद जो भी दिखेगा ना वो Noun होता है। क्लियर है क्या? अब एक बात बताओ, ये रुपेश क्या है, तो क्या बात है, नाम है तो Noun है, है कि नहीं? वेंट क्या हुआ जी, वह हुआ, वर्ब के ठीक बाद जो भी दिखे वो क्या ऑब्जेक्ट है, चलो ये ऑब्जेक्ट है। अब ये बताओ ये Noun है कि नहीं है? आप बिल्कुल कहोगे सर घर तो Noun ही होता है, है कि नहीं? चलो Noun होता है बात हम समझ लिए, लेकिन ये बात कहां तक सही है पहले बात को यहां समझिएगा। अगर मान लीजिए कि हम आपसे कह दें कि आई गो, क्या कहा जी, आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूं।
मैं स्कूल जाता हूं में आई सब्जेक्ट है, गो वर्ब है। अब टू स्कूल क्या यहां पे स्कूल Noun है? अरे बोलो हाँ, क्या स्कूल Noun होता है? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, स्कूल क्या होता है? Noun होता है। अब ये Noun है तो ये ऑब्जेक्ट भी होगा, बिल्कुल आपने सही कहा कि सर ये ऑब्जेक्ट है। यही बात बाबू अधूरा है, गलत है, कभी ना Noun है ना ऑब्जेक्ट है। क्यों नहीं ऑब्जेक्ट है? तो एक बात सीख लीजिएगा पहले तो हम यहाँ पे आपको एक चीज दिखाना चाहेंगे कि किसी भी Noun को आइडेंटिफाई करने के लिए हमने लिख दिया आइडेंटिफिकेशन ऑफ Noun. हम Noun को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं बाबू? तो याद रखना कि किसी भी Noun में व्हाट लगाकर, हु लगाकर और हुम लगाकर अगर आप क्वेश्चन पूछते हो, आंसर यस में आता है तो Noun है, अदरवाइज वो Noun नहीं है। व्हाट का मतलब क्या होता है? मीन्स क्या होता है बाबू, या इसी को हम बोल सकते हैं किस से। ध्यान से देखिएगा जी, किस से। हु का मतलब हम क्या बोलते हैं चेला? कौन। और हुम का मतलब क्या होता है? किसको। क्लियर है? अब Noun पहचानने का एक बेहतर तरीका है। अब आप क्वेश्चन अराइज करो। देखो तो जैसे मैं आपसे कहूं कि रोहन कॉल्ड हुम, रोहन बुलाया, किसको बुलाया जी? रोहिणी मिलेगा आंसर। किसको? रोहिणी को। ये किसका आंसर दिया बाबू? हुम का। हुम का आंसर दिया तो रोहिणी क्या होगा? Noun होगा, आंसर मिला। अब बोलेंगे कि who called Rohini, Rohini को कौन बुलाया? हु का आंसर दिया, हु का आंसर दिया तो भी ये Noun होगा। आगे who bought a car, car कौन खरीदा? आंसर मिलेगा मोहित। Who who का आंसर दिया, Noun होगा। मोहित बाउट what, मोहित क्या खरीदा, किसका आंसर दिया जी? व्हाट का। कार क्या होगा? क्या बात है, Noun होगा। समझ आ रहा है कैसे हम पहचान रहे हैं? अब कहा कि यहां पे देखो कि who went home, घर कौन गया? आंसर मिलेगा सर रूपेश। रूपेश क्या होगा? Noun होगा। लेकिन चेला यहां पे समझना है कि रूपेश वेंट, रूपेश गया, व्हाट रूपेश क्या गया? अरे बोलो ना क्या गया? आंसर मिलेगा? कभी नहीं मिलेगा। ये व्हाट का आंसर दिया ही नहीं, तो व्हाट का आंसर नहीं दिया तो बाबू यहां पे होम, जैसे हमने अभी यहां कहा कि आई गो, अभी लिखेंगे आई गो टू स्कूल में आई सब्जेक्ट है, गो वर्ब है, तो क्या स्कूल Noun है? हम बहुत पहले से जानते हैं कि स्कूल Noun होता है। क्या यहां Noun है चला?
याद रखना, किसी भी वर्ड को हम बार बार एक चीज पे जोर देते हैं कि उसके फंक्शन को आप जानिए। वर्ड को देखोगे तो हमेशा धोखा खाओगे। जो बाबू चेहरे से बढ़िया लगे कोई जरूरी नहीं है कि वो बहुत अच्छा आदमी हो, है ना। हमेशा वैसे ही लोगों के साथ धोखा मिलता है जो चेहरा देखकर विश्वास कर लेते हैं ना। तो आप इस वर्ड को देखकर नहीं समझ लेना कि ये Noun है। एक वर्ड का कई तरह से फंक्शन होता है, होता है कि नहीं। कभी कभी एक वर्ड Noun बनेगा तो कभी एडजेक्टिव बनेगा तो कभी एडवर्ब भी बनता है। ये बात हम पहले भी बहुत बार कर चुके हैं, है ना। तो यहां पे बताओ कि आई गो टू स्कूल में स्कूल तो Noun है, लेकिन यहां क्या है, अगर Noun होगा तो आंसर मिलेगा what who या हुम से। तो कहो आई गो what में क्या जाता हूं, आंसर मिला नहीं। आपने सही कहा कि आई गो वेयर। किसका आंसर दिया जी? वेयर का। और वेयर का आंसर देने वाले को बाबू क्या कहते हैं? एडवर्ब कहते हैं। क्या कहते हैं जी? एडवर्ब कहते हैं। मतलब समझ आया कि यहाँ पे स्कूल क्या है? एडवर्ब है। कभी इसको ऑब्जेक्ट नहीं कहोगे, ये ऑब्जेक्ट है तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। किसका ऑब्जेक्ट है? ये वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं है। इसीलिए आगे एक बात वर्ब में पढ़ेंगे कि जब ये वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं होता है तो इसे हम ट्रांजिटिव वर्ब नहीं इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, है ना। और इसका एक बात और याद रखना है कि कभी भी पैसिव वॉइस नहीं बनेगा। I repeat, मैंने कहा कि इसका कभी भी पैसिव वॉइस नहीं बनेगा। कभी गलती से ना बना देना कि school is gone by me, ये बेटा अनर्थ हो जाएगा। समझ में आ रहा है जी? ये अनर्थ है। School is gone by me ये कहना गलत है। आपके गुरुजी ने कभी आपने पढ़ा होगा वॉइस तो जरूर बताया होगा कि बाबू इसका ना पैसिव वॉइस नहीं बनता है। क्यों नहीं बनता है आज हम जान रहे हैं क्यों, क्योंकि ये कभी Noun है ही नहीं, और Noun ही नहीं है तो कभी ये ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट कैसे बना सकते हो। एडवर्ब कभी सब्जेक्ट का काम ही नहीं करता है, that's why हम इसका कभी पैसिव नहीं बनाते हैं। ये कहानी पता चल गया तो थोड़ा सा यहां पे देख लिया जाए। अब कहा कि Rupesh went home, Rupesh went what, Rupesh क्या गया, आंसर मिलेगा जी? जब आंसर नहीं मिलेगा तो कहो सर Noun नहीं है। Noun नहीं है तो ये आंसर किसका दिया मेरे भाई? Rupesh went where, Rupesh कहां गया, तो आंसर मिला क्या? होम। तो होम जैसे ही वेयर का आंसर दिया और वेयर का आंसर देने वाले को एडवर्ब कहते हैं। देखो तो यहां पे इसका फंक्शन क्या है, हमको पता है कि घर क्या होता है, Noun होता है। तो एक वर्ड का फंक्शन कई तरह से होता है। सपोज मान लो कि आप मान लीजिए कि आप हमसे पढ़ रहे हैं, मेरा बाबू स्टूडेंट हो, या आप कहीं पे पढ़ रहे हो वहां पे क्या हो, आप स्टूडेंट हो। अगर आप घर पे जाते हो तो क्या आप स्टूडेंट रहते हो? मम्मी पापा का क्या हो जाता है, अरे लाडला, अरे बोलो हाँ, आप उनका बेटा हो। लेकिन बेटा ये बात याद रखो, जो परकवा में तू हाथवा पकड़ के बैठा रहता है उसका क्या है, कहो ना, बाबू पे ध्यान कम देना है, वो फंक्शन तुम्हारा बदल रहा है नहीं। अब बेटा तुम्हें ससुराल चल जाएगा तो वहां पे क्या कहलाएगा जी? दामाद जी हो जाएगा। लड़का तो तू वही है, लेकिन फंक्शन तुम्हारा क्या है? चेंज हो गया है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बिल्कुल। ऐसी मान लो कि एक लड़का था बाबू, है ना, गया ससुराल, ठीक है, तो गांव वाला पूछता है कि बाबू नाम क्या है? बोलता है कि आदित्य प्रकाश राज चौहान राठौर है। कहे बहुत अच्छा नाम है। गांव में बाबू पूरा मतलब हर के जुबान पे था कि आदित्य प्रकाश राज चौहान राठौर आए हैं। गलती से उसी गांव में ना एक लड़का चला गया, है ना, सब कोई बोला कि चलो एक दमाजी आए हैं, मिलाते हैं, तो चलो क्या नाम है? आदित्य प्रकाश राज चौहान राठौर। कहीं चलो मिल लेते हैं। गया बाबू, चार आदमी वहां पे खड़ा था। जैसे ही लड़का देखता है उस लड़के को, आदित्य प्रकाश राज चौहान राठौर को, कहता है कि यह कलुआ। अबेले अब बाबू सबके सामने ना उसका मजाक बन गया। तो बात ऐसा था कि वो उसका क्लासमेट था, वो गांव के लिए भले आदित्य प्रकाश राज चौहान राठौर था, लेकिन उस लड़के का वो दोस्त था। और हर कोई अपने दोस्त का एक नाम रखता है, रखता है कि नहीं? किसी का कलुआ रखेगा तो किसी का मलुआ रखेगा, है ना। तो वैसे ही तो नाम पे नहीं जाना है, उसका नाम भले ही कुछ हो लेकिन वो आदमी तो वही है, फंक्शन उसका बदला हुआ है। और हम फंक्शन को देखेंगे, नाम को, वर्ड को नहीं जानना है। तो ये बात समझिए, यहाँ पे फंक्शन बदला हुआ है चेला, है ना। अब एक बात और सीखो, अगर मान लो कि कोई आपसे कह दे, आ, अगर मान लीजिए कि हमने कह दिया कि बर्ड्स, ध्यान देना कि birds fly in the sky, बोलो। अब एक बात बताओ, ये बर्ड्स तो ठीक है भाई सब्जेक्ट है, फ्लाई आपका वर्ब हुआ, तो क्या इन the sky, sky सबको पता है। एक बात और हमने आपको सिखाया था कि आर्टिकल के बाद जो भी आएगा ना बाबू वो Noun होता है। तो स्काई Noun है कि नहीं है? बिल्कुल स्काई Noun ही है, लेकिन हमें Noun नहीं देखना है, इसका फंक्शन देखना है। अगर Noun होगा तो व्हाट या हु या हुम का आंसर देगा। अब बोलो तो बर्ड्स फ्लाई, पक्षी उड़ते हैं, व्हाट कहाँ उड़ते हैं, कि व्हाट क्या उड़ते हैं, मिलेगा आंसर? बर्ड्स फ्लाई करा व्हाट क्या उड़ते हैं, मिलेगा नहीं। बर्ड्स फ्लाई वेयर, कहाँ उड़ते हैं, तो आप कहोगे कि इन the sky. और वेयर का आंसर देने वाले को हमने क्या कहा जी? एडवर्ब कहा। मतलब स्काई आपका क्या है? एडवर्ब है, कभी ये ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा, गलती से भी इसको ऑब्जेक्ट नहीं बनाना है, है ना। कोई पूछे कि बाबू ये ऑब्जेक्ट तो है लेकिन किसका है? ये बाबू प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, किसका है? और वर्ब का जब ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो इसको कभी भी हम ऑब्जेक्ट नहीं, यहाँ पे एडवर्ब है, इसका पैसिव वॉइस नहीं बनेगा। हम बार बार इसी पे जोर दे रहे हैं। अब यहाँ पे बताओ होम क्या था आपका? एडवर्ब था। कभी भी नहीं बोलना है कि होम वाज वेंट है ना, gone by home was gone by Rupesh, कभी नहीं ऐसा करना है। बात आ रही है समझ में? फंक्शन समझ में आ रहा है आपको? बिल्कुल फंक्शन समझना है। अब यहां वो कह रहा है कि honesty is the best policy. अब बताओ बाबू ऑनेस्टी क्या है? Noun है। ऑनेस्टी क्या है? Noun है। नेम ऑफ पर्सन है, प्लेस है, एनिमल है, अरे थिंग है, कुछ है ही नहीं तो ये Noun होगा। कहोगे सर मजाक क्यों कर रहे हैं, Noun ही तो है। बिल्कुल आप सही कर रहे हो, ये Noun ही है। तो Noun को हमने एक और कैटेगरी छोड़कर आया है मेरे भाई, क्या? इनविजिबल। क्या इनविजिबल? तो देखो तो इनविजिबल में आपका आ जाता है बाबू मेरे फीलिंग, या इसी को शॉर्ट में हमने कह दिया एफ ए क्यू एस। क्या कह दिया भाई? F A Q S. इस बात को समझ लीजिएगा कि एफ फोर क्या होता है जी, तो ए फोर बोलते हैं फीलिंग, और A for action, Q for quality, Q for quality और एस फोर क्या बोला जाएगा? स्टेट। ये चारों बताने वाले भी क्या होते हैं चेला? Noun ही तो होते हैं। क्या होते हैं? Noun होते हैं। अब बताओ कि honesty is the best policy में is verb है, वर्ब के ठीक पहले जो भी आएगा वो सब्जेक्ट होगा। बोलो हाँ, सब्जेक्ट होगा तो Noun या तो प्रोनाउन होगा। अब ऑनेस्टी को कभी क्या हम सब प्रोनाउन कहेंगे? नहीं कहेंगे, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि Noun होगा। चलो भाई ये Noun हुआ। अगर लेकिन Noun है तो अगर पूछे कि कैटेगरी कौन सा है, फीलिंग है, एक्शन है, क्वालिटी है, स्टेट है, क्या बोलोगे? अरे बोलो ना, ईमानदारी क्या है? फीलिंग है। अब मान लो कि तुम ईमानदार हो, कोई सामने वाला तुमको फील करेगा नहीं जी। ये ईमानदारी आपकी क्या होती है बाबू? क्वालिटी होती है। ये Noun हुआ। Is the best policy, देखो बेस्ट एडजेक्टिव होता है, पॉलिसी आपका कहलाएगा Noun. क्या कहलाएगा? तो Noun है तो कैटेगरी कौन सा हुआ? ये name of person, place, animal तो है नहीं, तो आया इनविजिबल में। तो एक्शन, ये पॉलिसी क्या होता है बाबू? एक्शन। याद होगा वो दिन कुछ साल पहले याद करो कि रात में हम सोए हुए थे बाबू, और सुबह जगे तो पता चला कि पांच सौ का नोट ही बंद है। रात में ही मोदी जी क्या ले लिए? अरे बोलो ना, एक्शन ले लिए। ये उनकी नीति थी और ये एक्शन है और इसे कहेंगे हम Noun. आ रही है बात समझ में? आगे यहां लिखा हुआ है लाफ्टर क्योर्स एंजाइटी। क्योर का मतलब होता है इलाज करना, तो ये हुआ आपका वर्ब, वर्ब के ठीक पहले आया बाबू सब्जेक्ट होगा। अब बताओ ये क्या है? ये हंसी क्या है? अरे मुस्कुराते रहना है। ये हंसी मुस्कुराहट क्या होता है जी? बोलो ना। अरे क्या बात है। अब देखो एक बात याद रखना कि कहीं पे हम लोग जाते हैं, है ना, कोई हमें मुस्कुरा कर देख लेता है, बेटा हम लोग बिहारी है ना, पते नहीं चलता है कि सामने वाला मुस्कुरा कर देखा था कि देखकर मुस्कुराया था, है कि नहीं। अब बेटा रात भर कंफ्यूज रहेगा, उसको चैन नहीं आता है रात में, है ना, सोचते रहेगा, तो उस पर ध्यान ना देना है, कैसे भी देखे। आओ ये लाफ्टर है क्या?
क्या सही बोला है आपने कि सर ये तो होगा Noun ही, Noun तो ठीक है भैया मान लिए, लेकिन कैटेगरी कौन सा हुआ, फीलिंग का, एक्शन का, क्वालिटी का या स्टेट का? तो आप बोलोगे कि ये लाफ्टर आपका क्या है, ये आपका एक्शन है। हंसी क्या है, एक्शन है। अब कोई मान लो कि सामने, मान लो सपोज कि हम डायरेक्टर हैं, तुम एक्टर हो, है ना। अब हम डायरेक्टर हैं तो हम बोलेंगे एक्शन। अब आपको वहां पे हंसना था, क्या करोगे, हा हा हा, अरे हंसेगा कि नहीं है, अरे पगला बहुत अच्छा, आपने सही कहा कि सर हंसेंगे, तो ये क्या हो गया आपका जी, हंसी एक्शन हो गया। ठीक है। एंजाइटी क्या होगा बाबू, एंजाइटी आपका Noun है, इसका मतलब होता है जो हमारा मानसिक तनाव होता है, है ना, ये आपका होता है एंजाइटी, मेंटल टेंशन जो होता है, और ये कहलाता है आपका स्टेट, अवस्था है। बचपन क्या है, अवस्था है। जवानी क्या है, अरे बोलो ना, आप जवान हो अभी, जवानी क्या है, अवस्था है। वो बुढ़ापा क्या है, अवस्था है। समझ में आ रहा है? तो गरीबी क्या है, अवस्था है। तो ये सब अवस्था होते हैं, इन्हें कहते हैं स्टेट बताने वाले। आगे कैटेगरी में मिलाएंगे कौन सा Noun है, फिलहाल इतना ही जानना है। आओ यहां देख लो, लफ्ज क्या होता है बाबू, सबको पता है कि लव वर्ब होता है, है कि ना, इसके बारे में किसको नहीं पता। अब बताओ ये मोहन क्या हुआ जी, मोहन Noun हुआ क्योंकि जगह सब्जेक्ट का है, चलो ठीक है जी। और his home, his को कहते हैं पॉजेसिव एडजेक्टिव। होम बाबू यहाँ पे बताओ तो क्या हमने कहा था, एडवर्ब। क्या कहा था जी यहाँ पे, एडवर्ब। अब बता बताओ ये होम क्या है, एडवर्ब है क्या? अरे पूछ लो ना कि मोहन लव्स, मोहन प्यार करता है, व्हाट किससे, तो किससे मिला किसका आंसर बाबू, what का, और व्हाट का आंसर देने वाले को हम क्या कहे थे, Noun कहे थे। क्या कहे थे? तो यहां पे क्या कहलाएगा, Noun कहलाएगा। देखो तो फंक्शन समझ में आ रहा है, यहां पे बना Noun, यहां पे बना एडवर्ब। यही बात को तो हमें समझना है कि कब इसे Noun कोई आपसे कहे कि होम क्या है तो ये मत कहना कि सर Noun होता है या एडवर्ब होता है। आप जब तक कि उसको सेंटेंस में नहीं उतारोगे तो ये बता पाना बेहद ही मुश्किल है, है ना। कोई कहेगा कि प्यार क्या होता है तो आप वर्ब बोल दोगे, लेकिन आओ अभी बता देते हैं कि लव क्या है चेला। अब हमने कहा चेंजेज हुआ वर्ब, तो वर्ब के ठीक पहले आया तो सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट कौन होते हैं जी? ले मामला गड़बड़ है भाई। अभी तुमने कहा कि लव वर्ब है, यहां पे अभी क्या बता रहे हो, Noun है। भैया ये तो आप ऐसे बदलता है कोई क्या, लव अभी वर्ब था अभी Noun हो गया। तो आप बिल्कुल सही कह रहे हो कि सर इसका फंक्शन क्या हो जा रहा है, बदल रहा है। यहाँ पे भले ही वो वर्ब है लेकिन यहाँ पे जगह उसका सब्जेक्ट का है, ये Noun है, तो Noun है तो कैटेगरी कौन सा हुआ? अरे सही बोला, फीलिंग का। क्या हुआ? फीलिंग का। नहीं, ये गाना सुने थे ना कि सुन रहा है ना तू, रो रहा हूं मैं, ये आप सुने होंगे, कहा जाता है कि श्रेया घोषाल के आवाज में मिठास है। ये मिठास क्या है बाबू? अरे फीलिंग है। जुबिन नौटियाल का नाम सुना होगा, है ना, तोड़ के सुने थे कि दिल तोड़ के हंसती हो मेरी, ये क्या है? दर्द है। अब कहा, अब पता होगा कि सारे दर्द भरी ही गाना गाता है। ये दर्द क्या है आपका? अरे Noun है, ठीक है। कमरा में हवा है, ये हवा क्या है? Noun ही तो है। ये सबको हम लोग क्या करते हैं? फील करते हैं। फीलिंग बताने वाले क्या होंगे भाई? Noun ही होगा, ठीक है। चलो अब यहां पे पर्सन सबको पता है कि Noun है जी, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं। तो आपने सीखा कि Noun के फंक्शन को हम कैसे जानेंगे। कोई भी वर्ड को देखकर ये नहीं बताइएगा कि ये Noun है या एडवर्ब है, जब तक हम उसे सेंटेंस में नहीं लिखेंगे। एक बार बार हम बात बोलते हैं कि वर्ड को पहचानना सीखो। अभी हम इसके पहले भी बताए थे एक चीज कि जैसे मैंने कह दिया बाबू कि वाटर is life, क्या बोल दिया था? Water is life. ये पहले हम कई बार बताए हैं कि वर्ब है तो ये वाटर क्या हुआ जी? Noun. लेकिन यही कहानी को हमने आपसे कहा कि वाटर पॉल्यूशन, क्या कह दिया भाई? Water pollution. अब बताओ ये पॉल्यूशन क्या हुआ? Noun. तो वाटर क्या हो गया? एडजेक्टिव। कभी कभी हम ये भी बात आपको बता चुके हैं कि कह दिया कि I am, क्या कह दिया कि I am watering, I am watering the plant. अब बताओ कि इस I am watering the plant में वाटरिंग क्या हुआ जी? क्या बात बोला है वो। अब देखो आप किस तरह से कंफ्यूज यहां पे हो रहे हो। अभी मैंने कहा Noun, फिर कह दिया एडजेक्टिव, फिर कहा वर्ब, तो हम बोलेंगे कि वाटर क्या है तो बता दोगे? नहीं चला। अब आपको नहीं बताना है, अब आप उस लेवल से हटके पढ़ रहे हैं, उस लेवल से आगे निकल चुके हैं। ये बचपन में हम लोग करते थे कि वाटर Noun है, आप उसके फंक्शन को जानोगे और पूरे इंग्लिश में हम आपको ऐसे ही फंक्शन पे ही बताएंगे, रटने वाला काम यहां पे नहीं होगा। बात समझ में आ रहा है? अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो जरूर कमेंट करिएगा, लाइक तो करना ही है, और भैया सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं, और अपने दोस्तों तक भी इसको पहुंचाओ, और सबको फायदा होना चाहिए। हम जब तक साथ में नहीं रहेंगे, है ना, साथ पढ़ेंगे तभी तो सबका साथ में विकास होगा, है कि नहीं? चलिए, तो ये आज का आपका सेशन था Noun का। Noun को हमने देख लिया और अब इसके बाद से काइंड्स ऑफ Noun अगले वीडियो में पढ़ते हैं। मिलते हैं ब्रेक के बाद, बने रहिए Mantosh Sir के साथ। धन्यवाद।